लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए उत्तर प्रदेश के कुशी नगर जीले में गुरुवार को पांतर सैंपल की रिपोर्ट को रोना पॉजीटिव आई इनमें अदिकांच ऐसे मरीज हैं जो संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आए हैं एक पॉजीटिव मरीज सेलून संचालक होने की वजह से लोगों में बिमारी के संक्रमन को लेकर देशत बनी हुई है इन पांच संक्रमितों को लेकर जिले में कुल पॉजीटेव केस 144 हो गए हैं। कुरोना का संक्रमन बढ़ता जाही रहा है। अब ऐसे लोग इस खतरनाक बिमारी की गिरफ्त में आ रहे हैं, जो संक्रमित मरीजों के संपर्क में आए हैं। गुरुवार को जिन पांच व्यक्तियों की रिपोर्ट पॉजीटेवाई है। उनमें एक फाजिलनगर क्षेत्र के महवा भुजुर्ग, दूसरा तमकुह क्षेत्र के भरवा राजा पाकर्ग और तीस रमदुरिया, चोथा सेव्रह क्षेत्र के भावपुर्व, पांचवा ह आटा क्षेत्र के पग्रा का निवासी है। इन सभी को लक्षमिपूर के अट्टाइक एलेक हॉस्पिटल में भरती कर उपचार प्रारंब कर दिया गया है। डी एम भुपेंद्र इस चोधरी ने बताया कि पांच सैंपल की रिपोर्ट पोजी टेवाई है। इन मरीजों क को ततकाल भरती कराकर एलाज प्रारंब करा दिया गया है। उन्होंने बताया कि ये लोग कोरोना संक्रमितों के संपर्क में आए हुए मरीज हैं। बोला कि जब तक हम कोरोना के संक्रमन से बचाव के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूरी रूप से नहीं करेंगे तब तक इस पर नियंतरन कर पाना कठिन होगा।